Welcome back friends. तो आज का टॉपिक रहेगा वेरिएबल इन postman. तो चलते हैं अपने postman पर। देखिए हमने लास्ट टाइम ये तीन रिक्वेस्ट क्रिएट की थी। तो अगर हम इन तीन रिक्वेस्ट को देखें तो देखिए इसमें बेस यूआरएल कॉमन है सब में, लाइक पहले यूआरएल है फिर स्लैश एपीआई है, तो इसमें बेस यूआरएल तीनों में कॉमन है। तो लाइक बेस यूआरएल हर बार लिखने के बजाय हम एक वेरिएबल क्रिएट कर सकते हैं जिसके अंदर इस बेस यूआरएल की वैल्यू हो। तो देखते हैं अब वेरिएबल्स कैसे क्रिएट करना है। तो वेरिएबल्स क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हमें ये डबल कर्ली ब्रैकेट्स लगाने होंगे और इसके अंदर वेरिएबल का नाम लिखना होगा। जैसे मैं इसे यूआरएल नाम दे देता हूँ। तो देखिए अब अगर मैं इसमें माउस को होवर करूँगा तो लिखा रहा है अनरिजॉल्व वेरिएबल, क्योंकि अब तक हमने इसकी वैल्यू मतलब इसे अब तक वैल्यू असाइन नहीं की। तो वैल्यू असाइन करने के लिए ये नीचे ऑप्शन आ रहा है ऐड अ न्यू वेरिएबल, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर इसकी वैल्यू डालेंगे, तो इसकी वैल्यू इतनी कॉपी कर लेते हैं क्योंकि ये ही सब में कॉमन है। अब इसमें पेस्ट। अब देखिए यहाँ पर हमें स्कोप सेलेक्ट करना है। तो देखिए हम वेरिएबल को तीन लाइक जगह पर असाइन कर सकते हैं, तो collection लेवल पर या एनवायरनमेंट लेवल पर या global लेवल पर। तो अभी पहले collection लेवल देखते हैं। तो collection लेवल पर क्लिक करके सेट एज वेरिएबल कर देते हैं और इसको यहाँ से कट करके यहाँ पेस्ट कर देते हैं, सेव। अब देखिए अगर हम इस वेरिएबल पर होवर करेंगे तो देखिए इसकी वैल्यू आ गई जो हमने इसे वैल्यू असाइन की है। तो इस तरीके से हम वेरिएबल क्रिएट कर सकते हैं postman में। अब जैसे मैं और, और अगर न्यू रिक्वेस्ट क्रिएट करूँगा तो मुझे बार बार ये यूआरएल नहीं डालनी पड़ेगी, मैं इस डायरेक्ट इस यूआरएल की जगह अपने वेरिएबल को कॉल कर लूँगा। और वेरिएबल को मैंने बताया कॉल करते हैं हम इस डबल कर्ली ब्रैकेट से और उसके अंदर वेरिएबल का नाम। तो इस तरीके से हम अपने वेरिएबल को असाइन कर सकते हैं। बाकी अगर हम रिक्वेस्ट हिट करके देखें, देखिए रिक्वेस्ट भी सही चल रही है। तो देखिए अब हम देखते हैं वो collection क्या लिखा रहा था। जैसे कि मैंने बताया सी से collection है, मतलब ये जो वेरिएबल है ये हमने collection लेवल पर डिफाइन किया है। तो collection जैसे हमें पता है collection ये है, तो जैसे कि अगर मैं एक न्यू collection क्रिएट करता हूँ, न्यू collection, तो वो जो हमने हमारा वेरिएबल है वो इसमें काम नहीं करेगा। जैसे कि अब इसमें मैं एक रिक्वेस्ट ऐड कर देता हूँ। अब यहाँ पर मैं उस वेरिएबल का नाम लिखता हूँ यूआरएल, फिर स्लैश कुछ भी लिख देते हैं डेमो के लिए। अब मैं इस यूआरएल पर होवर करता हूँ, देखिए अनरिजॉल्व वेरिएबल है, तो मतलब जो हमारा हमने वेरिएबल इस collection में क्रिएट करा था वो इस collection में नहीं आएगा। अब अगर हमें ऐसा कोई वेरिएबल बनाना है जो लाइक हर collection में काम करे तो मतलब हमें उसका स्कोप global करना पड़ेगा। तो अब देखते हैं global वेरिएबल कैसे सेट करें। तो global सेट करने के लिए यहाँ पर ये देखिए एक ये आइकन आ रहा है, इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए बाकी के दो वेरिएबल्स आ रहे हैं, global और एनवायरनमेंट। तो पहले देखते हैं global वेरिएबल, इसे अब ऐड करते हैं। तो यही है, यहाँ पर वेरिएबल का नाम लिखना है हमें। तो जैसे मैं नाम लिख देता हूँ लाइक बेस यूआरएल लिख देता हूँ। अब इसकी वैल्यू लाइक कुछ भी एक डेमो पर्पज़ के लिए वैल्यू लिख लेते हैं वन टू थ्री इसे सेव करते हैं। ठीक है, अब हम इसे यहाँ पर कॉल करते हैं वन टू थ्री सॉरी इसका नाम बेस यूआरएल नाम है। तो अब इसे मैं माउस रखता हूँ तो देखिए अब जी आ रहा है, मतलब ये जो वेरिएबल है हमारा global लेवल पर है और इसकी वैल्यू भी आ गई वन टू थ्री। और सेम अगर मुझे किसी इस रिक्वेस्ट में यहाँ पर कॉल करना है बेस यूआरएल, ठीक है, तो इसमें मैं अगर माउस ओवर करता हूँ तो देखिए इसकी वैल्यू आ गई। अब एक लास्ट वेरिएबल बचता है environment variable. तो पहले उसकी थ्योरी देख लेते हैं कि एनवायरनमेंट होते क्या हैं। चलते हैं अपनी ppt पर। देखिए यहाँ पर फेसबुक की लॉगिन यूआरएल है, जैसे इसे मैं अगर ओपन करता हूँ तो यहाँ पर जैसे हम अपना ईमेल आईडी या पासवर्ड डालते हैं और लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो हमारा लॉगिन हो जाएगा। तो देखिए डायरेक्ट लाइक जो फ्रंट एंड होता है, जो फ्रंट एंड डेवलपर होता है, वो डायरेक्ट इसे क्रिएट करने से पहले, लाइक डायरेक्ट मेन क्रिएट करने से पहले वो अपने डेवलपर सर्वर पर क्रिएट करते हैं। जब भी मतलब उन्हें कोई रिक्वायरमेंट आती है, फिर उन्हें कोई लाइक चीज़ न्यू लाइक डेवलप करनी होती है, तो वो पहले अपने सर्वर पर क्रिएट करते हैं। तो उनका सर्वर, जैसे ये तो है प्रोडक्शन सर्वर। प्रोडक्शन सर्वर का मतलब ये है कि जो हम एंड यूज़र यूज़ करते हैं, तो डेवलपर अपनी डेवलपमेंट के लिए एक खुद का सर्वर यूज़ करता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक लाइक एग्जांपल ले लिया dev dot Facebook dot com. तो मान लीजिए डेवलपर का सर्वर है, तो जब भी डेवलपर कुछ क्रिएट करेगा तो वो अपने इस सर्वर पे क्रिएट करेगा। और मान लीजिए उसने कुछ लाइक फंक्शनलिटी ऐड कर दी या कोई न्यू चीज़ ऐड कर दी, तो वो तब उन चेंजेस को पुश करता है टेस्टिंग सर्वर में। तो ये है टेस्टिंग सर्वर। तो ये भी मैंने एग्जांपल लिया हुआ है टेस्ट वन। फिर यहाँ पर जो टेस्टर्स होते हैं वो टेस्ट करते हैं टेस्टिंग सर्वर्स में, और जब उन्हें लगता है कि लाइक फंक्शनलिटी सही से काम कर रही है और कोई बग नहीं है, तो वो उन चेंजेस को पुश करते हैं स्टेजिंग सर्वर में। स्टेजिंग सर्वर ना लाइक प्रोडक्शन सर्वर की जस्ट कॉपी होती है, तो बस वो एक एज अ लाइक बैकअप के लिए रखते हैं कि अगर प्रोडक्शन सर्वर में कुछ हमारा लाइक एरर आ जाता है तो हम जल्दी से स्टेजिंग सर्वर को लाइक प्रोडक्शन में पुश कर दें, लाइक मतलब वापस उसे लाइक रन करने के लिए। तो स्टेजिंग बस एक कॉपी होता है प्रोडक्शन का। तो ये मतलब एक फ्लो होता है जब भी लाइक फ्रंट एंड क्रिएट करता है लाइक कोई भी चीज़, तो सबसे पहले वो अपने एक अपने सर्वर में क्रिएट करता है, और लाइक सर्वर में जब उसकी फंक्शनलिटी क्रिएट हो जाती है और डेवलपर की तरफ से टेस्टिंग हो जाती है तो वो उसे टेस्टिंग में पुश करता है, और जब टेस्टिंग सर्वर में टेस्टर्स टेस्ट कर लेते हैं तो उसे स्टेजिंग में पुश करते हैं, और स्टेजिंग में एक फाइनल टेस्टिंग के बाद वो उसे लाइक प्रोडक्शन सर्वर में पुश करते हैं, और प्रोडक्शन सर्वर फिर आता है एंड यूज़र के पास, मतलब जो हम यूज़ करते हैं।
तो देखिए जैसे कि ये फेसबुक का मान लीजिए प्रोडक्शन है, प्रोडक्शन लॉगिन है, क्योंकि इसे हम यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम जब अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालते हैं और लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो कोई एक api हिट होती होगी जो हम हमारे चेक करती होगी कि हमारी ईमेल आईडी और पासवर्ड करेक्ट है या नहीं, मतलब डेटाबेस में जाकर हमारे क्रेडेंशियल्स चेक करती होगी, और अगर ये सही है तो हमारा लॉगिन हो जाता होगा, वरना एरर आता है। तो ये जो api है तो उस api के भी लेवल्स होते हैं। तो जैसे कि डेवलपर ने क्रिएट करा तो जो बैकएंड होता है उसकी जो api है वो भी डेवलपर लेवल पे अलग होती है, और लाइक टेस्टिंग की APIs अलग होती हैं, स्टेजिंग की APIs अलग होती हैं। अब ये अलग इसलिए होती हैं, मान लीजिए अगर वो प्रोडक्शन की api हर जगह यूज़ करें तो इसका मतलब है कि जो डेवलपर है वो भी प्रोडक्शन की api यूज़ कर रहा है, जो टेस्टिंग पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं वो भी प्रोडक्शन की APIs है। तो मतलब प्रोडक्शन की APIs अगर हर जगह यूज़ होगी तो मतलब api कॉल ज़्यादा हो जाएंगी, मतलब क्योंकि सभी उन्हीं API को यूज़ करेंगे। तो अगर api कॉल ज़्यादा होंगी तो api पर लोड बढ़ेगा, और अगर api पर लोड बढ़ेगा तो रिस्पॉन्स टाइम ज़्यादा होगा। रिस्पॉन्स टाइम का मतलब ये है, जैसे कि लॉगिन पर क्लिक करा मैंने तो मान लीजिए एक मिनट तक लॉगिन ही नहीं हुआ, वो घूमता रहा क्योंकि api पर लोड है। तो ऐसे api पर लोड ना हो तो इसलिए सब सभी लाइक एनवायरनमेंट की APIs भी डिफरेंट होती हैं। तो लाइक ये मैंने api का एग्जांपल ले लिया, ये मैंने api कहाँ से पिक की मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैं नेटवर्क पे गया, जैसे हमें पता है, और फिर ये मैंने क्रेडेंशियल्स डाल दिए, लॉगिन पर क्लिक किया तो देखिए ये एक api जनरेट हुई। तो मतलब इतनी सारी API जनरेट हुई हैं, इसमें हमें जाना है लॉगिन अटैम्प्ट वाली API पर। तो देखिए ये इसकी रिक्वेस्ट URL है, डिवाइस बेस्ड रेगुलर लॉगिन, तो वही मैंने कुछ लिख दी, और ये लास्ट में कुछ पैरामीटर्स हैं। ये लास्ट के पैरामीटर्स थोड़े लाइक ट्रिकी हैं, मतलब फेसबुक ने अपने हिसाब से लिखे होंगे लाइक सिक्योरिटी पर्पज़ के हिसाब से, तो मतलब वो रीडेबिलिटी इनकी कम है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ABC लिख दिया। बाकी अब हम समझ गए हैं कि जो डेवलपर एनवायरनमेंट होता है उसकी APIs भी डिफरेंट होती हैं, और जो टेस्टिंग एनवायरनमेंट होता है उसकी API डिफरेंट होती हैं। API मतलब बेस URL डिफरेंट होता है, बाकी एंड पॉइंट तो सेम होते हैं हर हर एनवायरनमेंट के। तो सेम इसी लॉजिक के लिए यहाँ पर एक environment variable सेट किया हुआ है। अब देख लेते हैं हमें इन्वायरमेंट कैसे क्रिएट करना है। तो इन्वायरमेंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले इन्वायरमेंट्स पे जाएंगे, ये प्लस का साइन है, ऐड न्यू इन्वायरमेंट। तो यहाँ पे हमें इन्वायरमेंट का नाम डालना है, मैं प्रॉड डाल देता हूँ, मतलब ये प्रोडक्शन इन्वायरमेंट है। इसकी वैल्यू हम डाल देते हैं URL, इनिशियल वैल्यू। अब जैसे मान लीजिए प्रोडक्शन में वैल्यू है W W W dot Facebook dot com slash A P I. मान लीजिए ये प्रोडक्शन इन्वायरमेंट की लाइक बेस URL है, इसे हम सेव करते हैं, एक और इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं, इसका नाम लिख देते हैं हम टेस्ट या टेस्टिंग।
यहाँ पर भी अब हमें सेम ही लेना पड़ेगा, वेरिएबल ये है, इसकी है testing dot Facebook dot com slash A P I, save. अब जैसे मैंने यहाँ पर दो इन्वायरमेंट क्रिएट कर दिए और उनका जो नाम है वो यू आर एल है। अब देखिए अपने collection पे चलते हैं। अब जैसे हमारा ये है, मान लीजिए इसकी जगह मैं उस, उसको कॉल करता हूँ यू आर एल, ठीक है। तो अभी ये क्या बोल रहा है यहाँ पर, अनरिजॉल्व वेरिएबल, क्योंकि अब तक हमने कोई इन्वायरमेंट सेलेक्ट नहीं किया, तो यहाँ पर हम प्रॉड सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। अब देखिए यू आर एल पे जाता हूँ मैं, तो देखिए ई आ गया, मतलब जो हमारा वेरिएबल है वो environment variable है। और देखिए यहाँ पर प्रोडक्शन की यू आर एल आ गई। और जैसे कि अब मुझे स्टेजिंग करना है तो यहाँ पर सॉरी टेस्टिंग करना है तो मैं टेस्ट सेलेक्ट करूँगा, और देखिए यहाँ पर टेस्टिंग की यू आर एल आ गई। तो इसका क्या फ़ायदा है, इसका फ़ायदा ये है जैसे कि अब आपने बीस बना दी, बीस रिक्वेस्ट हैं, तो आप सब में तो चेंज नहीं करोगे बार बार बार, मतलब कोई बोलता है आपसे कि टेस्टिंग पे चेक, टेस्टिंग पे टेस्ट कर लो, तो आप टेस्टिंग पे सब पे चेंज तो करोगे नहीं टेस्टिंग पे जा जा के। तो डायरेक्ट यहाँ पर एक आप इन्वायरमेंट बनाओगे और इन्वायरमेंट में जो, जो दो तीन इन्वायरमेंट हैं वो बनाकर, अ, सीधा डायरेक्ट चेंज हो जाएगा। और आपको अब ये भी क्लियर होगा कि इन्वायरमेंट की नीड क्या है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि जैसे जैसे, अ, अ, लाइक इन्वायरमेंट के हिसाब से ही, अ, ए पी आईज़ होती हैं जनरली। लाइक डेवलपर इन्वायरमेंट की कुछ और बेस यू आर एल होगी और टेस्टिंग की कुछ और बेस यू आर एल होगी। और ये चेंज क्यों होती हैं, ताकि प्रोडक्शन, हम प्रोडक्शन की यूज़ नहीं कर सकते हर जगह, वरना प्रोडक्शन की ए पी आईज़ पर लोड आ जाएगा। और प्रोडक्शन की ए पी आईज़ पर लोड आ गया तो मतलब, अ, ए पी आई पर लोड है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो रिस्पॉन्स टाइम है वो कम, मतलब बहुत लेट आएगा, मतलब ए पी आई लेट रिस्पॉन्स करेगी। और ए पी आई लेट रिस्पॉन्स करेगी तो ये मतलब ये तो लाइक एक नेगेटिव पॉइंट है ना, मतलब हमारी, हमने फेसबुक पे लॉगिन किया और वो एक मिनट तक लॉगिन नहीं हुआ, तो ये तो मतलब फिर इमेज, इमेज पे बात आ जाएगी। तो इस तरीके से हम लाइक इन ए पी आईज़ को अलग रखते हैं, लाइक ए पी आई के बेस यू आर एल को अलग रखते हैं इन्वायरमेंट के बेसिस पर। तो अब जैसे हमें, अ, लाइक या तो इसका लाइक लॉन्ग मेथड ये था कि अगर हमने यू आर एल यहाँ पर बना रखी है तो हम यहाँ पर एक और बनाएंगे, लाइक एक और वेरिएबल यहाँ पर डाल देंगे हम टेस्ट यू आर एल, और यहाँ पर टेस्ट यू आर एल की कुछ भी वेरिएबल कुछ भी सेव। अब हमें हर एक पे जाके यू आर एल की जगह टेस्ट यू आर एल डालना पड़ेगा। तो ये तो देखिए कितना लंबा प्रोसेस है, मतलब यहाँ पर अब हमें सब पे चेंज करना पड़ेगा। तो इससे बेटर है कि हम इन्वायरमेंट क्रिएट करें और डायरेक्ट इस ड्रॉप डाउन से चेंज कर दें यू आर एल को। तो ये वीडियो इतनी थी जिसमें हमने तीनों, अ, वेरिएबल्स के बारे में जाना। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। और एक लास्ट रिक्वेस्ट, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।